टीवी की दुनिया में एक बार फिर मातम पसरा है सीरियल तारक महता का उल्टा चश्मा में अपनी कॉमेडी से लोगों को गुदगदाने वाले आक्टर सुनील होलकर का निधन हो गया है गंभीर बिमारी के चलते सिर्फ 40 साल की उम्र में वो इस दुनिया से चले गए है सुनील के निधन के बाद से उनके साथ काम करने वाले तमाम कलाकारों को गहरा सद्मा लगा है नए साल में एक बार फिर गहरे दुख में डूब गया है छोटा पड़ता नहीं रहे अभीनेता सुनील होलकर टीवी की दुनिया से आई है ये दिल तोड़ने वाली खबर सिर्फ 40 साल की उम्र में दो मासूम बच्चों और पीवी को रोता बिलखता चोड़ गए सुनील टीवी की दुनिया को तो जैसे किसी की पूरी नजर लग गई है तो निश्य शर्मा के बाद अब सीरियल तारक महता का उल्टा चश्मा के आक्टर सुनील होलकर का निधन हो गया है वो हिंदी सीरियल्स के अलावा मराठी सीरियल्स और फिल्मों के एक मशूर आक्टर थे सिर्फ 40 साल की उम्र में सुनील ये दुनिया छोड़ कर चल बसे हैं बता जा रहा है कि सुनील को लिवर सुराइसिस बिमारी थी जिसे वो लंबे समय से पीडित थे वो डॉक्टर से च्रीटमेंट भी करवा रहे थी और तेरा जन्वरी कोन होने अंतिम सास ली सुनील के निधन से उनके परिवार पर दुखो का पहार तूट पड़ा है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक सुनील अपने पीछे परिवार में बुढे माता पिता, पतनी और बच्चों को छोड़ गये है इस सदमे सा उनका परिवार बुरी तरह से भिखर गया है दो मासूम बच्चों के सिर से पिता का साया चिन गया है सुनील के बच्चों की उम्र बहुत कम है बता दे कि सुनील होलकर दो बच्चों के पिता थे उनके एक बेटे का नाम अठांग है जिसकी उमर 12 साल है तो दूसरे बेटे का नाम अभेदिया है जो कि अभी सिर्फ 6 साल का है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक सुनील होलकर को अपनी मौत का हिसास पहले ही हो गया था कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने एक दोस्त को आखरी मेसेज भीजा था इसमें उन्होंने इसका जिक्र किया था उन्होंने दोस्त को वाटस्याप पर भेजे कई मेसेज में सुनील ने कहा था कि ये उनकी आखरी पोस्ट है वो सभी को अच्छे से लविदा कहना चाते थे और सबसे मिले प्यार के लिए धन्यवाद साथ ही सुनील खुद से हुई गलतियों की माफी मांगना चाते थे हालगे सुनील बेवक्त ही काल के गाल में समा गए सुनील के निधंसे मराठी और हिंदी टीवी इंडेस्ट्री की हरे दुख और शोक में डूप गई है Entertainment industry में वो बीते 12 साल से भी ज़्यादा समय से आक्टिव थे उन्होंने तारक महता का उल्टा चश्मा, Madam Sir, Mr. Yogi जैसे सीरियल में क्यारक्टर रोल्स प्ले किये थे सुनील अपनी अनोखी कॉमिक टाइमिंग की वजह से मशूर थे ऐसे में उनके जाने सातारक महता में उन्हें देखने वाले दर्शक काफी ने राश हैं फेमिस सीरियल में उनका किरदार आज भी दर्शको को याद है सुनील होलकर आखरी बार नाशनल अवार्ड विनिंग फिल्म गोश्ट एका पिटानची में काम करते नजर आए थे